नमस्कार वीआईपी इंडिया में आपका स्वागत है। आज के हिंदी ऑडियो आर्टिकल में D.El.Ed शिक्षा दिग्दर्शन द्वितीय सेमेस्टर से वर्तमान भारतीय समाज और प्रारंभिक शिक्षा के विषय शिक्षा और समाज परिवर्तन, सामाजिक परिवर्तन के कारक अध्याय है। अध्याय बारह है, शिक्षा और सामाजिक परिवर्तन सामाजिक परिवर्तन के कारक। तो जान लेते हैं सामाजिक परिवर्तन का अर्थ क्या है वर्तमान भारतीय समाज और प्रारंभिक शिक्षा के अनुसार। सामाजिक परिवर्तन से अभिप्राय जीवन के किसी भी पक्ष में किसी भी प्रकार का परिवर्तन होता है। सामाजिक परिवर्तन में दो शब्द होते हैं, सामाजिक और परिवर्तन। तो जान लेते हैं फिर सामाजिक के बारे में, सामाजिक में कैसे क्या है। तो सामाजिक शब्द से आशय है समाज से संबंधित। मैकाइवर मैकाइवर ने कहा है, समाज को सामाजिक संबंधों का जाल बताया है। परिवर्तन से आशय भिन्नता का होना है। प्रत्येक वस्तु का एक पूर्व रूप होता है, कुछ समय पश्चात उसमें भिन्नता आ जाती है। हम यहाँ पर पहले परिवर्तन का अर्थ स्पष्ट करें। फीचर के अनुसार फीचर ने कहा है परिवर्तन का अर्थ इस प्रकार बताया है, परिवर्तन को संक्षेप में पहले की अवस्था अथवा अस्तित्व के प्रकार के अंतर के रूप में परिभाषित किया जाता है। सामाजिक में सामाजिक परिवर्तन समाज से संबंधित होता है। कुछ समाजशास्त्रियों ने समाजशास्त्रियों के अनुसार सामाजिक ढांचे में होने वाले परिवर्तन सामाजिक परिवर्तन कहलाता है, परंतु इसके विपरीत कुछ अन्य समाजशास्त्रियों सामाजिक संबंधों में अंतर को सामाजिक परिवर्तन कहते हैं। समाज सामाजिक संगठन, सामाजिक ढांचे तथा सामाजिक संबंधों का मिश्रित रूप होता है। अतः समाज में परिवर्तन इन सभी भागों में होने वाले परिवर्तन हैं। जैसे सामाजिक परिवर्तन के कारक क्या हैं? सामाजिक परिवर्तन के कारक, फैक्टर ऑफ सोशल चेंज। सामाजिक परिवर्तन के कुछ कारक है इस प्रकार हैं। प्राकृतिक या भौगोलिक कारक, तो फिजिकल या फिर जियोग्राफिकल फैक्टर, जैसे जंगल, पहाड़, वर्षा ऋतु मौसम, समुद्र, भूकंप, महामारी आदि। जहाँ प्रकृति का रूप भयंकर होता है वहाँ मानव प्रायः प्रकृति आपदाओं के कारण जीवन व्यापार में परिवर्तन लाने के विवश हो जाता है। साथ ही प्रकृति के शांत रहने का निर्णय एवं विकास के कार्य अधिक होते हैं, जिससे मानव जीवन प्रभावित होता है। जनसंख्यात्मक कारण, दूसरा है जनसंख्यात्मक कारण। जनसंख्या वृद्धि से मानव संसाधन पर प्रभाव पड़ता है। एक स्थान से दूसरे स्थान पर जनसंख्या में कम या अधिक दबाव भी परिवर्तन का कारक बनता है। ज़्यादा जनसंख्या होने पर ज़्यादा गरीबी होगी तथा संघर्ष व तनाव और हाहाकार, जिसका सामाजिक संसार का प्रभाव पड़ेगा, सामाजिक संसार पर प्रभाव पड़ेगा। साथ ही अधिक जनसंख्या के कारण बेरोजगारी एवं सामाजिक विघटन भी बढ़ता है। यह परिवर्तन का विशिष्ट कारण है।
और तीसरा है प्रौद्योगिकी कारण, कारक, टेक्नोलॉजिकल फैक्टर। प्रौद्योगिक कारक के फलस्वरूप सामाजिक परिवर्तन होता है। इसके कारण नई संस्थाओं की स्थापना, साथ छुआछूत एवं जातिवाद का कमज़ोर होना तथा नागरीकरण में वृद्धि होती है, जिसके कारण समाज में परिवर्तन होता है। प्रख्यात समाजशास्त्री आगबर्न के अनुसार रेडियो के आविष्कार के फलस्वरूप समाज में 150 प्रकार के परिवर्तन रेखांकित किए गए हैं। इसी क्रम में औद्योगिकरण की प्रक्रिया, श्रम विभाजन आदि के फलस्वरूप सामाजिक परिवर्तन होते हैं। चौथा है सांस्कृतिक कारक, यानी कि कल्चरल फैक्टर। संस्कृति ही निर्धारित करती है कि समाज कैसा होगा। संस्कृत प्रायः तकनीकी एवं उद्योग धंधों के विकास साथ जनसंख्या की स्थिति एवं प्रसार भी सुनिश्चित करती है। भौतिक संस्कृति हमारी आदतों एवं अभौतिक संस्कृति हमारे व्यवहार में परिवर्तन लाती है। इस संस्कृति के बारे में मूर क्या कहते हैं? मूर के अनुसार संस्कृति कारक समाज में तीन प्रकार से परिवर्तन करते हैं। पहला है सांस्कृतिक संघर्ष। तो सांस्कृतिक संघर्ष में शक्तिशाली संस्कृति का कमज़ोर संस्कृति पर प्रभाव पड़ता है। और दूसरा क्या कहें, सांस्कृतिक प्रसार। एक संस्कृति के तत्व दूरी दूसरी संस्कृति में फैलकर सामाजिक संरचना की प्रभावी करते हैं। तीसरा पे क्या कहते हैं, पर संस्कृत ग्रहण। दो संस्कृतियों में संपर्क के कारण समाज में परिवर्तन होता है। अब पांचवा क्या है, राजनीतिक कारण, पॉलिटिकल फैक्टर। राजनीतिक कारकों के फलस्वरूप ही युद्ध, संधि आदि के मार्ग प्रशस्त होते हैं। युद्ध के कारक महाविनाश की स्थिति बनती है तथा समाज में नए समीकरण जन्म लेते हैं। प्राचीन काल में हुए महाभारत के युद्ध सहित विश्व के दो महायुद्धों के कारक सामाजिक संरचना बुरी तरह प्रभावित हुई है। फलतः जबरदस्त रूप से समाज में परिवर्तन हुआ। छठवां है धार्मिक कारक, religious of factor. Charles Albert क्या कहते हैं? चाल, चार्ल्स अल्बर्ट के अनुसार धर्म सामाजिक परिवर्तन का एक विशेष कारक है। समाज और व्यक्ति पर सदैव ही धर्म का नियंत्रण रहता है। भारतीय समाज में धर्म की भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण रहती है। आर्य समाज, ब्राह्म समाज जैसे धार्मिक आंदोलनों ने फलस्वरूप भारत में हर स्तर में परिवर्तन हुए हैं, हर स्तर पर परिवर्तन हुए हैं। और आगे हम ले चलते हैं आपको शिक्षा और सामाजिक परिवर्तन की ओर। तो इसमें प्रश्न दो आए हैं, वो भी दोनों बीटीसी में पूछे गए हैं, समाज, शिक्षा और सामाजिक परिवर्तन के बारे में। सामाजिक परिवर्तन में शिक्षा की भूमिका क्या है? दूसरा प्रश्न है, सामाजिक परिवर्तन में शिक्षा, शिक्षक एवं विद्यालयों की भूमिका में अपने विचार लिखिए।
तो शिक्षा और सामाजिक परिवर्तन के बारे में जान लेते हैं। सामाजिक परिवर्तन में शिक्षा अत्यंत महत्वपूर्ण योगदान करती है। सामाजिक परिवर्तन पहले भौतिक सांस्कृतिक परिवर्तन के रूप में होता है, फिर उसका रूप अभौतिक सांस्कृतिक परिवर्तन का हो जाता है। शिक्षा का कार्य यह भी है कि वह वर्तमान में उन परिवर्तनों को लाने का प्रयास करे जो समाज में नवजीवन का संचार कर दे और इस प्रकार समाज प्रगति की ओर बढ़ने लगे। समाज सदैव सक्रिय रहता है और इसी कारण उसमें सदैव परिवर्तन आता रहता है। कुछ व्यक्ति सामाजिक परिवर्तन लाने का प्रयास करते हैं। सामाजिक ढांचे में परिवर्तन ही सामाजिक परिवर्तन है। हम अभी बता चुके हैं कि कुछ शिक्षावादी सामाजिक परिवर्तन को सांस्कृतिक परिवर्तन मानते हैं। जैसे ब्राउन के अनुसार ब्राउन भी इसी को मानता है। वह कहता है कि सामाजिक परिवर्तन का एक मुख्य रूप सांस्कृतिक परिवर्तन है। सामाजिक परिवर्तन में शिक्षा, शिक्षक एवं विद्यालय के बारे में भी जान लें। Education, teacher and school for social change. सामाजिक परिवर्तन में शिक्षा, शिक्षक एवं विद्यालय के बारे में जान लें। शिक्षा एक उद्देश्यपूर्ण क्रिया है। सामाजिक अपने उद्देश्यों के लिए शिक्षा के स्वरूप का निर्धारण करता है। सामाजिक के बदले, समाज के बदले, बदलने पर शिक्षा के स्वरूप भी परिवर्तन हो जाता है। शिक्षा समाज में आवश्यक परिवर्तन लाती है, किंतु यह ध्यान रहती है कि परिवर्तन के कारण समाज के शाश्वत मूल्यों में किसी प्रकार का अंतर न आने पाए। शिक्षा द्वारा ही समाज के व्यक्ति यह निर्णय कर पाते हैं कि कौन सा परिवर्तन उचित है और कौन सा अनुचित है। शिक्षा ही उसके परिवर्तन का महत्व स्पष्ट करती है और बाध्य कारकों को दूर करने में सहायक होती है। समाज के शिक्षित व्यक्ति ही अपने ही व्यापक कुरीतियों, अंधविश्वासों को दूर कर वांछित परिवर्तन ला सकते हैं। इस प्रकार सामाजिक परिवर्तन के लिए शिक्षा एक प्रकार से साधन या मार्गदर्शक भी भूमिका अदा करती है। और जॉन ड्यूवी ने इस संबंध में विचार व्यक्त किया है कि शिक्षा ही एक ऐसा साधन है जो किसी भी समाज को प्रगति और ओर ले जा सकता है। इस संबंध में शिक्षाविद डॉक्टर राधाकृष्णन का स्पष्ट मत है मत है कि शिक्षा परिवर्तन का साधन है। उनके अनुसार जो कार्य साधारणतः समाज में परिवर्तन धर्म, सामाजिक और राजनीतिक संस्थाओं द्वारा किया जाता है, वही आज शिक्षा संस्थाओं के द्वारा किया जा सकता है। इस संबंध में शिक्षा आयोग उन्नीस से छाछठ ने विचार व्यक्त किया है कि यदि एक विशेष पराक्रम पैमाने पर बिना किसी हिंसात्मक क्रांति के परिवर्तन लाना है तो केवल एक ही यंत्र का साधन है जिसका उपयोग किया जा सकता है, वह है शिक्षा।
तो शिक्षा का महत्व तो आप जान भी गए होंगे। अब आते हैं आगे, इसमें हेडिंग आता है एक शाश्वत मूल्यों का संरक्षण। सामाजिक परिवर्तन में शिक्षा, शिक्षक एवं विद्यालय के अंतर्गत हेडिंग आता है शाश्वत मूल्यों का संरक्षण। प्रत्येक समाज में कुछ अस्थायी मूल्य होते हैं जो समाज को अस्तित्व प्रदान करते हैं। भारतीय समाज के शाश्वत मूल्य हैं सहिष्णुता, सत्यम शिवम, दूसरे का कल्याण। भारतीय समाज के शाश्वत मूल्य है सहिष्णुता, सत्यम शिवम, दूसरे का कल्याण, अहिंसा आदि। कभी किसी कारणवश सामाजिक परिवर्तन की स्थिति में इसमें दुर्बलता की स्थिति बनती है तो शिक्षा ही इन मूल्यों का संरक्षण करती है। इसके अनुसार दूसरा हेडिंग है नवीन परिवर्तन लाने में सहायक, हेल्पफुल इन न्यू चेंजेस। समाज में विभिन्न कारकों के फलस्वरूप नवीन विचार जन्म लेते हैं जो सामाजिक परिवर्तन का आधार बनते हैं। शिक्षा इन विद्यालयों एवं परिवर्तनों को स्वीकार करने के लिए अनुकूल वातावरण और सृजन करती है तथा लोगों को इसे स्वीकार करने के लिए मानसिक रूप से तैयार करती है। इसके अंतर्गत तीसरा सेट हेडिंग है सांस्कृतिक हस्तांतरण यानी कल्चरल ट्रांसफर। सांस्कृतिक हस्तांतरण की क्रिया समाज को अस्तित्व एक निरंतरता प्रदान करती है, साथ में आवश्यकता अनुसार सुधार के लिए भी मार्ग प्रशस्त करती है। इस प्रकार शिक्षा सामाजिक परिवर्तनों को जन्मदाता, प्रवर्तक एवं निदेशक है। अगला हेडिंग है सामाजिक गतिशील यानी सोशल मोबिलिटी। समाज एक गतिशील संबोध है। स्वतः गतिशीलता के कारण इसमें सदैव परिवर्तन होते रहते हैं। शिक्षा इस सामाजिक गतिशीलता को बनाए रखने में प्रयत्नशील रखती है। और आगे है सामाजिक सुधार। शिक्षा के द्वारा ही समाज सुधार हेतु आंदोलन ही पृष्ठभूमि सृजित होती है। इसके द्वारा जन जागृति होती है और समाज में इन सुधारों के लिए स्वीकृति का वातावरण तैयार होता है। आगे है ज्ञान के क्षेत्र में विकास। शिक्षा के द्वारा ही प्रतिदिन ज्ञान के विभिन्न आयामों का विस्तार हो रहा है, जो परिवर्तन में मार्गदर्शन बनते हैं। इसी के फलस्वरूप नूतन अनुसंधान हो रहे हैं, जिनसे समाज के विभिन्न क्षेत्रों में परिवर्तन होते हैं। अगला हेडिंग है सामाजिक परिवर्तन का नेतृत्व, to lead the social change. समाज में नवीन परिवर्तन लाने के लिए कुशल नेतृत्व की आवश्यकता होती है। शिक्षा समाज में ऐसे कुशल व्यक्तित्व का निर्माण करती है जो सामाजिक आंदोलनों एवं परिवर्तनों का नेतृत्व कर सके।
आगे है परिवर्तनों की समीक्षा, रिव्यू ऑफ चेंजेस। सामाजिक, सभी सामाजिक या सांस्कृतिक परिवर्तन वांछनीय एवं सकारात्मक नहीं होते हैं। शिक्षा का महत्वपूर्ण भूमिका ऐसे परिवर्तनों की सदैव समीक्षा करने की है। शिक्षा के द्वारा ही वांछनीय परिवर्तनों को स्वीकार करने का वातावरण बनता है, जबकि वांछनीय परिवर्तनों के लिए स्वीकृति नहीं होती है। अब आगे है अगला प्रश्न बात करते हैं, जैसे सामाजिक परिवर्तन पर शिक्षा का प्रभाव। तो सामाजिक परिवर्तन पर शिक्षा का प्रभाव बताइए। तो इसके बारे में जान लेते हैं सामाजिक परिवर्तन पर शिक्षा का प्रभाव। यदि यह सत्य है कि शिक्षा सामाजिक परिवर्तन लाती है तो यह भी सही है कि सामाजिक परिवर्तन शिक्षा को प्रभावित करता है। प्रत्येक समाज अपनी शिक्षा के स्वरूप का निर्माण स्वयं करता है। समाज की आवश्यकताओं के अनुसार ही शिक्षा की रूपरेखा निर्धारित की जाती है। इस समाज में किसी प्रकार का परिवर्तन आता है तो शिक्षा में भी परिवर्तन अपना स्वाभाविक है। इससे कोई अंतर नहीं पड़ता कि यह परिवर्तन वैज्ञानिक आविष्कारों के कारण आया है यह राजनीतिक दशाओं के कारण आया है या प्राकृतिक घटनाओं के कारण आया है। हमारा इतिहास इसी पुष्टि करता है। प्राचीन भारत में धर्म प्रधान समाज था, अतः उस समय शिक्षा भी धर्म प्रधान थी। मध्यकाल तक समाज में कोई विशेष परिवर्तन नहीं आया, अतः अतः शिक्षा भी लगभग अपरिवर्तित रही। वर्तमान में समाज का रूप बदल गया। विज्ञान की प्रगति ने प्रत्येक व्यक्ति को भौतिकवादी बना दिया है। इसका प्रभाव यह हुआ कि मनुष्य का रहन सहन, खान पान, आचार विचार तथा मूल्य बिल्कुल बदल गए हैं तथा व्यक्ति का दृष्टिकोण विस्तृत हो गया है। इसका शिक्षा पर प्रभाव यह हुआ कि पाठ्यक्रम विस्तृत हो गया है। आज शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षा के उद्देश्य, पाठ्यक्रम तथा शिक्षण विधियाँ पर कुछ बदल गई है। रेडियो तथा टेलीविज़न के द्वारा शिक्षा आधुनिक युग की देन है। अब आते हैं अति लघु प्रश्न में, तो यह भी कुछ प्रश्न है। मैकाइवर के अनुसार समाज क्या है? मैकाइवर ने समाज को सामाजिक संबंधों का जाल बताया है। मैकाइवर ने समाज को सामाजिक संबंधों का जाल बताया है। आगे है फीचर के अनुसार परिवर्तन क्या, परिवर्तन का क्या अर्थ है? फीचर ने परिवर्तन का अर्थ इस प्रकार बताया है कि परिवर्तन को संक्षेप में पहले की अवस्था अथवा अस्तित्व के प्रकार के अंतर के रूप में परिभाषित किया जाता है। अगला प्रश्न है जो बीटीसी 2016 में पूछा गया है, भारत में सामाजिक परिवर्तन लाने वाली शक्तियाँ कौन-कौन सी है? तो भारत में निम्न शक्तियों द्वारा सामाजिक परिवर्तन लाया जा रहा है: आविष्कार, राजनीतिक परिवर्तन, इतिहास, सामाजिक कुरीतियाँ, आर्थिक परिस्थितियाँ, ग्राम पंचायत, धार्मिक तत्व और लास्ट है शिक्षा।
और आगे प्रश्न बात करते हैं, शिक्षा द्वारा सामाजिक परिवर्तन किस प्रकार होता है? सामाजिक परिवर्तन में शिक्षा अत्यंत महत्वपूर्ण योगदान करती है। सामाजिक परिवर्तन पहले भौतिक सांस्कृतिक परिवर्तन के रूप में होता है, फिर उसका रूप अभौतिक सांस्कृतिक परिवर्तन का हो जाता है। शिक्षा का कार्य यह भी है कि वह परिवर्तन में उन परिवर्तनों को लाने का प्रयास कर दे जो समाज में नवजीवन का संचार कर दे और इस प्रकार समाज प्रगति की ओर बढ़ने लगे। अगला प्रश्न है, समाज द्वारा सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रिया बताइए। समाज सदैव सक्रिय रहता है और इसी कारण उसमें सदैव परिवर्तन आता रहता है। कुछ व्यक्ति सामाजिक परिवर्तन लाने का प्रयास करते हैं। सामाजिक ढांचे में परिवर्तन ही सामाजिक परिवर्तन है। लास्ट प्रश्न है, सिडनी हुक के अनुसार संस्कृत में परिवर्तन शिक्षा के द्वारा कैसे होता है? तो सिडनी हुक के अनुसार समाज की संस्कृति को आत्मसात करता है तथा उसे आगामी संतान तक पहुंचाना शिक्षा का कार्य है। इसी प्रकार शिक्षा समाज को सतत जीवन प्रदान करने को शाश्वत बनाने में सहायक होती है। धन्यवाद इस ऑडियो आर्टिकल को सुनने के लिए। यह समाप्त होता है और ऐसे ही ऑडियो आर्टिकल सुनने हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।